हेलो एस्पिरेंट्स, कैसे हो सब? तो स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर एबी क्रैकिंग मंत्रा। तो हमने पिछले बार अलग अलग सब्जेक्ट्स के वीडियोस देखे थे जो कि सोर्सेज के बारे में बताते थे। तो आज हम देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो कि PRELIMS पॉइंट ऑफ व्यू से और MAINS में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि है ENVIRONMENT। 25 से 30 QUESTIONS आते हैं इसमें PRELIMS में, तो ये काफ़ी बड़ा सेक्शन हो जाता है, ऑलमोस्ट 30% तो यही कवर कर रहा है, तो इस पर काफ़ी ज़्यादा फोकस करना चाहिए। उसके रिगार्डिंग हम सोर्सेज देखेंगे। तो अगर आपने पिछले वीडियोस देखे नहीं रहेंगे तो यहाँ पे बुक लिस्ट के वीडियोस है UPSC के पिछले सब्जेक्ट्स के, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये मेरे बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन है, मैंने UPSC PRELIMS क्लियर किया है। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा रोल नंबर और नाम है यहाँ पे, और MAINS भी दिया है 2022 का। तो चलिए हम देखते हैं ENVIRONMENT के सोर्सेज क्या होने चाहिए। तो ENVIRONMENT के सोर्सेज वैसे तो काफ़ी वास्ट है, वेबसाइट और वगैरह ये सब पकड़ लिया जाए तो। तो स्टार्टिंग आप बेसिक से यहाँ यहाँ से शुरुआत कर सकते हो। बायोलॉजी की एनसीईआरटी आती है क्लास ट्वेल्थ की, उसमें से सिर्फ लास्ट के चार चैप्टर ही आपको पढ़ने हैं, और आगे हम देखेंगे कि क्या क्या पढ़ना चाहिए उसमें। पर आपका बेसिक्स तो आपका पूरा मतलब इकोटोन क्या होता है, नीश क्या होता है, ये सब आपको अगर बेसिक अंडरस्टैंडिंग भी आ गई कि हर एक टर्म्स की, तो आपको एक अच्छा खासा पता चल जाएगा। उसके बाद एक बुक आती है Shankar IAS की बुक ऑन ENVIRONMENT, ये भी अच्छी खासी बुक है पर काफ़ी बल्कि है, पर अच्छा खासा कंटेंट कवर किया है। अगर आपको बेसिक्स अच्छा लग रहा है तो यहाँ से भी आप कवर कर सकते हो और यहाँ से भी, मतलब आप बायोलॉजी एनसीईआरटी पहले पहले आपको कुछ बेस नहीं है तो आप यहाँ से शुरुआत कर सकते हो। अगर थोड़ा बहुत बेस रहा आपका तो ये ये भी बुक आप रेफर कर सकते हो। उसके बाद आता है सबसे इम्पोर्टेंट जो कि नेशनल इश्यूज और इंटरनेशनल इश्यूज जो रहते हैं हिंदू न्यूज़पेपर या फिर योजना मैगजीन में, वो आपको कवर करने चाहिए अच्छे से। मतलब न्यूज़पेपर डेली आपको पढ़ना ही चाहिए, प्लस आपको एक मंथली मैगजीन भी आपको पढ़नी चाहिए। उसके साथ साथ अगर आपको अच्छा लगा तो आप अलग अलग जो यूएनएफसीसी के या फिर अलग अलग वेबसाइट्स आते हैं तो वहाँ पे आप सिर्फ अबाउट सेक्शन में भी आप पढ़ सकते हो, वो भी वो भी एक अच्छा सोर्स है। पर आप आपको अगर उतना टाइम रहेगा तो आप ही पढ़िए, नहीं तो आप मंथली मैगजीन और न्यूज़पेपर काफ़ी हो जाते हैं। और जब एग्जाम आएगी तब और थोड़ा सा आप डिटेल कर सकते हो, तभी मैं आपको पूरी अच्छी सी स्ट्रेटेजी भी बताऊंगा। फिलहाल के लिए सिर्फ सोर्सेज तक ही लिमिटेड रखते हैं हम। उसके बाद आता है यूट्यूब यूट्यूब के वीडियोस। अभी काफ़ी अलग अलग चैनल्स में भी आपने यूट्यूब के वीडियोस देखे रहेंगे जो ENVIRONMENT के रिगार्डिंग बनाते, वो भी काफ़ी अच्छे रहते, तो वहाँ पे भी आप रेफर कर सकते हो। और मैंने बाकी सब्जेक्ट्स के भी लिंक पूरे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में भी डाल दिए हैं बाय लिंक्स के लिए। आपको अगर वहाँ से भी बुक्स खरीदने हो तो आप खरीद सकते हो। और इसके भी बुक लिस्ट मैंने पूरा कमेंट सेक्शन में डाल दी है, मतलब आप बाय लिंक्स है उसके अंदर पूरे अमेजोन के बाय लिंक्स है, तो वहाँ से आप खरीद सकते हो। तो अभी हम देखते हैं कि आपको क्या पढ़ना चाहिए इसमें से।
अभी व्हाट टू स्टडी में क्या आता है तो general issues on environment ecology, ecological terms जैसे कि ecotone, eco, ecological niche, ecosystem, effects क्या है एनवायरमेंटल डिटोरेशन के, कैसे अफेक्ट करता है ह्यूमन बीइंग को, फूड चेन क्या है वगैरह वगैरह, जो भी अलग अलग environment के जो टर्म्स है उसके ऊपर आपको क्रिस्टल क्लियर क्लैरिटी होनी चाहिए, क्योंकि कुछ कुछ डायरेक्टली पूछा जाता है कि इकोलॉजी का मीनिंग क्या है। टू थाउजेंड आई गेस फिफ्टीन या फोर्टीन में पूछा गया था PRELIMS में कि डायरेक्ट इकोलॉजी का मीनिंग क्या है, सीधा सिंपल बेसिक भी पूछ सकते और सिंपल भी रहता है। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो आप ऑप्शन में, दो ऑप्शन में तो आप काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे और हाथ के मार्क्स गवा बैठोगे। उसके बाद आता है पोल्यूशन, एसिड रेन क्या होता है, photochemical smog, green house gases, ozone hole, algal bloom, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, इस पर बार बार UPSC क्वेश्चन पूछता ही रहता है। और इसके साथ साथ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देखने हैं। मैं कहूँगा हार्डली टेन ईयर्स के ही देखिए, ज़्यादा पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है इतनी। अगर आपको उतना टाइम है तो फिफ्टीन ईयर्स तक देख सकते हो PRELIMS के, MAINS के तो हार्डली फाइव टू सिक्स ईयर्स के देख सकते हो, वो काफ़ी हो जाते हैं, आपको अच्छा खासा बेसिक कंटेंट भी हो जाता है कवर उसमें। उसके बाद बायोडाइवर्सिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो कि ज्योग्राफी में से ओवरलैप होता है, जैसे कि बायोडाइवर्सिटी इंपॉर्टेंट क्यों है ह्यूमन सर्वाइवल के लिए। फिर I U C N, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, इनकी एक बुक आती है रेड डाटा बुक, उसमें जो अलग अलग स्पीसीज होते हैं उनका एंडेंजर्ड है, क्रिटिकल एंडेंजर्ड है, तो उसकी कैटेगरी और उनका जो हैबिटेट है वो कहाँ पाए जाते हैं, इतना भी कवर कर लिया तो आपको समझ में आ जाएगा। फिर बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, मतलब जो काफ़ी वल्नरेबल एरियाज होते हैं वहाँ पे जो बायोडाइवर्सिटी है वो काफ़ी वल्नरेबल है, अगर कुछ भी थोड़ा सा भी चेंजेस हो गया तो काफ़ी ज़्यादा हानि पहुँच सकती है उनके हैबिटेट को। फिर बाद में कंजर्वेशन, कंजर्वेशन में कौन से कौन से आता है कि नेचुरल रिसोर्सेज का कंजर्वेशन कैसे करना चाहिए, फिर नेशनल पार्क्स में उनका क्या क्राइटेरिया रहता है, फिर wild life conservation, wetland, biosphere reserve, internationally recognised wetlands, अभी वेटलैंड्स काफ़ी हो गए अपने तो उसके ऊपर एक थोड़ी सी नज़र होनी चाहिए। फिर बायोस्फीयर रिजर्व ऑफ इंडिया, ये अठारह है, अभी कितने हो गए देखना पड़ेगा, मैं इतना टच में नहीं हूँ अभी फिलहाल, पर अठारह थे मेरे, मतलब जब मैं मैंने दो हज़ार बाईस का अटेम्प्ट दिया था तो उसके बाद शायद बढ़ गए होंगे। फिर बाद में सस्टेनेबल डेवलपमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये MAINS के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। फिर रिन्यूएबल एनर्जी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट मतलब क्या, उसका एक मीनिंग, उसके क्या क्या पहलू है। फिर एस डी जी गोल्स आते हैं। फिर बायोटेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी तो साइंस और टेक में भी कवर हो जाता है। फिर bio fertiliser, bio pesticides, biomass gasification, ये सब टर्म्स है, बस आपको एक क्या बोलते हैं एक इंडिकेशन इंडिकेटर्स का काम करते हैं ये। इतने ये अगर टर्म्स आपको न्यूज़पेपर में दिख गए तो उसके ऊपर थोड़ा सा आपको रिसर्च करनी चाहिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हर बार आपको रेफर करते रहने चाहिए, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कितने डेप्थ में कौन सा टॉपिक कितना पढ़ना है। फिर क्लाइमेट चेंज आता है, मिटिगेशन मेजर्स क्या होने चाहिए नेशनल और इंटरनेशनल में, क्योटो प्रोटोकॉल, क्योटो प्रोटोकॉल तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर बार एक दो साल में तो एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है इसके रिगार्डिंग। फिर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, उसका ही आगे का स्टेप है ये। फिर रिसेंट क्लाइमेट चेंज की जो समिट्स होते हैं, अभी जैसे ग्लासगो समिट हो गया कोप ट्वेंटी सिक्स में, उसका अभी ये अभी रिसेंटली एक समिट हो जाएगा, तो ऑब्जेक्टिव क्या थे उनके समिट के, उनका क्या आउटकम निकला, इंडिया ने क्या इनिशिएटिव लिया, इंडिया के क्या क्या अलग अलग इनिशिएटिव्स है क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए, हमने क्या क्या पंचशील का एक हमने ये किया है, हम फाइव ये हमने प्लेज किया है कि क्या किस तरह से हम क्लाइमेट पॉल्यूशन हम कम कैसे करेंगे। फिर जो लॉज, रेगुलेटर बॉडीज, पॉलिसीज रहते हैं नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे, जैसे कि environment प्रोटेक्शन एक्ट हो गया, forest rights act, national biodiversity act, इनमें जो अमेंडमेंट्स होते हैं या फिर पुराने जो ये एक्ट्स है तो उसको अच्छे से आपको करना चाहिए। जो मेन मेन जो जो मेन मेन पॉइंट्स होते हैं उन्हें कवर करना चाहिए, पूरा एक्ट नहीं पढ़ने की ज़रूरत है। आपको हार्डली पाँच से दस पॉइंट ही मिलेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं उसके एक्ट्स के रिगार्डिंग, वो आपको अच्छे से होने चाहिए। जैसे फॉरेस्ट राइट्स एक्ट में उनको रिकग्निशन मिल गया था कि आप जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स है और अदर फॉरेस्ट ड्वेलिंग्स रहते हैं उनको राइट मिल गया है कि आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हो माइनर प्रोड्यूस जो रहेगा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये जो जो क्या बोलते हैं कोर रहता है हर एक एक्ट का कि ये अमेंडमेंट क्यों किया गया है, तो उसके रिगार्डिंग आपको करना चाहिए। फिर आता है protocol, summit, Cartagena protocol, Nagoya protocol, जो भी प्रोटोकॉल्स आ गए, लीमा कॉन्फ्रेंस वगैरह, इसके रिगार्डिंग भी आपको करना चाहिए। फिर इंटरनेशनल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो रहते हैं, ट्रीटीज रहते हैं, कन्वेंशन रहते हैं, उसके रिगार्डिंग जो क्लाइमेट चेंज और बायोडाइवर्सिटी के रिगार्डिंग जो भी बनाए गए, जैसे कि रामसर कन्वेंशन हो गया, Montreux record, the three Rio convention हो गए, जैसे कि convention on biological diversity, फिर U N F triple C, United Nation convention to combat desertification, जो कि 1992 अर्थ समिट का आउटकम था, ये तीनों, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Organisations like UNEP, FAO, UNESCO, मतलब जो मेजर ऑर्गेनाइजेशन है उसके ऊपर ही ज़्यादा फोकस रहना चाहिए आपका। तो इतना था ये सब। आपको ये पढ़ के थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा रहेगा इतना सब पढ़ना है, पर आपको जब पढ़ने स्टार्ट करोगे आपको अच्छा लगेगा क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है ये। अभी हम देखते हैं UPSC PRELIMS के environment के previous year questions. UPSC 2022 का देखते हैं हम PRELIMS का। Which of the following is not a bird? Golden mahseer, Indian nightjar, spoonbill, white ibis. अगर आपने थोड़ा सा environment के रिगार्डिंग, स्पीसीज के रिगार्डिंग पढ़ा रहेगा तो आपको पता रहेगा कि जो गोल्डन महासीर है वो फिश का नाम है। तो इधर ही आंसर हो गया आपका, it is not a bird, it is a fish. तो ये आंसर है गया इसका। फिर इसके आगे जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में भी पिछले स्लाइड में बताया था कि जो प्रोटेक्टेड एरियाज रहते, अभी जो जो मेजर रिवर बेसिन्स है तो उसके रिगार्डिंग आपके नेशनल पार्क और रिजर्व जो इम्पोर्टेंट है उसके आपको थोड़ा सा आइडिया रहना चाहिए, मैप लेके ही बैठना चाहिए आपने तो। जैसे कि अभी ये पूछा गया था 2020 में ये सवाल कि which of the following protected areas are located in Kaveri basin. तो कावेरी बेसिन के आसपास कौन से कौन से प्रोटेक्टेड एरियाज है, ये क्वेश्चन है। तो पहला नागरहोल है, पापीकोंडा, सत्यमंगलम, वायनाड। तो इसमें से कौन सा नज़दीकी है? अगर आपको थोड़ा सा भी आइडिया रहेगा कि नागरहोल कहाँ पे है, पापीकोंडा, सत्यमंगलम, वायनाड, मतलब ये ऑलमोस्ट क्लोज ही है। पर कावेरी बेसिन आपको कावेरी रिवर भी आपको ऐसा क्लिक होना चाहिए कि कावेरी बेसिन का जो रिवर का जो जो रूट है तो वो कहाँ से जाता है, कौन से स्टेट से जाता है। मतलब यहाँ पे देखिए आपको पूरा ज्योग्राफी, environment ये सब कवर हो रहा है इसमें। ज्योग्राफी और environment ऑलमोस्ट ओवरलैपिंग ही है, ज़्यादा कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, आपको डिस्टिंग्विश करना थोड़ा डिफिकल्ट जाता है। तो ठीक है, इसका आंसर क्या रहेगा, तो नागरहोल है, सत्यमंगलम है, वायनाड है, तो आंसर हो गया वन थ्री फोर, टू नहीं है, पापीकोंडा नहीं है, तो आंसर हो गया सी वन थ्री फोर। तो आपको देखिए, जैसा कि मैंने पिछले स्लाइड में बताया कि आपको कैसे कैसे स्टडी करना है, तो उसके रिगार्डिंग आपने वैसे भी फॉलो कर दिया तो अच्छे से आपको कवर हो जाएगा। और environment के ऐसे काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चंस होते हैं, हार्डली आपको एक पाँच से दस ही आ जाएंगे ट्वेंटी या थर्टी क्वेश्चन में से। तो आपको बाकी जो क्वेश्चंस है उसको आपको स्किप तो नहीं करने, क्योंकि वो काफ़ी एक पॉइंटर्स देते हैं कौन से कौन से क्वेश्चन में, तो आपको ये एलिमिनेट करना है, मतलब एलिमिनेशन के चांसेस ज़्यादा रहते हैं environment के इसमें। और काफ़ी जो एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स होते हैं उन्हें तो आप अवॉइड ही करना चाहिए। आगे के वीडियोज़ में हम देखेंगे कि UPSC PRELIMS के लिए हम कैसे अप्रोच करने चाहिए। तो अभी फिलहाल देखते हैं हम UPSC MAINS के क्वेश्चन कैसे आए थे environment के रिगार्डिंग। अभी environment के क्वेश्चन मेजोरिटी तो इनके जो रहता है बेस ये पूरा करंट पे रहता है और करंट से लिंक्ड इनका बेसिक्स पे रहता है, पर ऑलमोस्ट सेवेंटी टू एटी परसेंट तो करंट बेस ही रहता है इनका environment के क्वेश्चन का। जैसे कि 2021 में ये क्वेश्चन आया था, explain the purpose of green grid initiative. अभी ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव काफ़ी सुर्खियों में था। Launch at the world leaders summit of COP 26। अभी पिछले वीडियो में बताया आपको कि कोप 26 काफ़ी इंपॉर्टेंट था, तो इसके रिगार्डिंग ही ये लॉन्च किया गया था ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव, जो यूएन क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग कॉन्फ्रेंस ली गई थी ग्लासगो में नवंबर 2021 में। तो ये पर्पस क्या था इसका, सिर्फ अभी ये देखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि पर्पस पूछा है, ये नहीं पूछा है कि ये क्या है, इसका पर्पस पूछा है कि पर्पस क्यों लाया गया था। ये इधर थोड़ा फोकस करना चाहिए। हम क्या करते हैं जल्दबाजी में सीधा देखते हैं ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव, हाँ ये ये ऐसा है, इसके ये ये रिगार्डिंग है, इसके ये फीचर्स है, और क्वेश्चन की डिमांड देखिए पर्पस था, तो इसका पर्पस को एक्सप्लेन करना है ये क्वेश्चन में। तो ये हो गया ये पहला पार्ट। उसके बाद पूछा है कि when was the idea first floated in the International Solar Alliance, तो ये आइडिया कब आ, क्या बोलते हैं इनिशिएट किया गया था, तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस के रिगार्डिंग है ये क्वेश्चन था, मतलब इसको अटैच किया है इन्होंने क्वेश्चन को, तो इसका और इसका क्या कनेक्शन है वो आपको बताना है इस क्वेश्चन में। फिर इसके बाद आता है 2022 का MAINS का क्वेश्चन देखते हैं। Discuss global warming and mention its effect on global climate. मतलब सिंपल क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग क्या है, मतलब इसके रिगार्डिंग डिस्कस करना है और उसका इफेक्ट्स बताना है आपको कि ग्लोबल क्लाइमेट पे क्या इफेक्ट हो सकता है। इस पर तो पूरा ऐसे लिख सकते हैं, पर आपको काफ़ी इसमें शॉर्ट इसमें ही करना है। मेरे हिसाब से टू फिफ्टी वर्ड्स के लिए आया था, तो आपको अच्छा खासा लिखना कंटेंट मिल जाता है इसमें। उसके बाद में आप ये सेकंड पार्ट में पूछा है explain the control measures to bring down the level of green house gases which cause global warming in the light of Kyoto protocol. अभी क्योटो प्रोटोकॉल फिर से देखो, क्योटो प्रोटोकॉल भी आ गया।
ये जो ग्लोबल वार्मिंग है इसका इफेक्ट्स जनरली क्वेश्चन देखिए आप देखा जाएगा कि पहले तो पूछते एक्सप्लेन कीजिए, फिर इसके इफेक्ट्स क्या है, इसके साइड इफेक्ट्स क्या है, या फिर इसका आउटकम क्या है, इसको कैसे आपको टैकल किया जा सकता है। जनरली इसी बेसिस में आपको ये पूरा नोट्स भी ऐसे ही बनाने चाहिए। तो इसमें भी वैसे ही पूछा गया है कि पहले ग्लोबल वार्मिंग क्या है, इफेक्ट्स क्या है, फिर इसके कंट्रोल मेजर्स क्या लिए गए थे जो इसके कम करने के लिए, जो कि क्योटो प्रोटोकॉल से स्टार्ट किया गया था। तो क्योटो प्रोटोकॉल ने क्या ऐसा मतलब कौन से कौन से मेजर्स लिए थे ये कम करने के लिए, जैसे कि जॉइंट इम्प्लीमेंटेशन है, फिर कार्बन क्रेडिट है, फिर उन्होंने अलग अलग टायर में डिवाइड किया था कि डेवलपिंग कंट्रीज़ में ये करेंगे, डेवलप्ड कंट्रीज़ इन्हें फंड करेंगे, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करेंगे वगैरह वगैरह, काफ़ी था। तो इसके रिगार्डिंग ये पूरा क्वेश्चन था और इसमें अच्छा खासा आप लिख सकते हो। क्वेश्चन सिंपल ही रहते हैं, बस आपको उनकी डिमांड सेटिस्फाई करनी चाहिए कि इन्होंने पूछा क्या है और उन्हें इन्हें चाहिए क्या, बस यही देखना है। हमें कितना आता है वो नहीं बताना है आप हमें एग्जामिनर को। एग्जामिनर को सब पता रहता है, वैसे हमसे ज़्यादा पता रहता है, जितने हमारी उम्र रहती है उतना उनका एक्सपीरियंस रहता है ये फील्ड में, तो उन्हें आपको ज़्यादा कितना होशियार है वो बताने की ज़रूरत नहीं है। बस इनको ये क्वेश्चन को कितना जस्टिफाई करते हो आप, वही इनके लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। उन्हें फिर इजी भी होता है कि इन्होंने कि ये कैंडिडेट ने अच्छे से क्वेश्चन को समझा भी है और इसे एड्रेस भी किया है। तो TELEGRAM LINK दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन में, और बाय लिंक्स भी है मेरे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में, जहाँ से आप बुक्स बाय कर सकते हो। और ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.